हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? फ्रेंड, let suppose आपने बहुत मेहनत करके एक रिपोर्ट क्रिएट की है जिसमें आपने मल्टीपल ऑफ फॉर्मूलेज लगाए हैं, कंडीशंस लगाई हुई हैं, लेकिन आप नहीं चाहते कि आपके उस डेटा में कोई कुछ चेंजेस कर पाए, तो वहां पर आप अपने डेटा को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। जी हाँ, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कैसे आप एम एस एक्सेल में अपने सिलेक्टेड डेटा को प्रोटेक्ट कर सकते हैं और कैसे आप एम एस एक्सेल में अपने फॉर्मूलेज को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे कि कैसे आप एम एस एक्सेल में अपनी वर्कशीट को प्रोटेक्ट या अनप्रोटेक्ट कर सकते हैं और अगर आपको कुछ लिमिटेड एक्सेस अपने यूजर को देने हो तो वो आप किस तरीके से दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बिना टाइम गवाए हुए चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर। मैं हूं सुनील रावत और आप देख रहे हैं Treasure Today channel. Friends, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
गाइस, हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और आज हम डिस्कस कर रहे हैं कि कैसे आप एम एस एक्सेल में अपने सिलेक्टेड सेल्स का डेटा या फिर फॉर्मूले यहाँ पर प्रोटेक्ट कर सकते हैं। गाइस, एट टाइम्स ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है जब आपने बहुत मेहनत करके अपनी कोई रिपोर्ट बनाई होती है एम एस एक्सेल में और आप चाहते हैं कि कोई भी उसे कुछ चेंजेस ना कर पाए, तो यहाँ पर आप अपने सिलेक्टेड डेटा को या फॉर्मूले को प्रोटेक्ट कर सकते हैं कि ताकि कोई उसमें चेंजेस ना कर पाए। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हमने एक डमी डेटा रखा हुआ है स्टूडेंट्स का और यहाँ पर कॉलम आई में उनके एवरेज नंबर है और एवरेज नंबर के बेसिस पे एवरेज नंबर के बेसिस पे हमने यहाँ पर कॉलम जे में कुछ कंडीशंस लगाई हुई हैं। सो, अगर स्टूडेंट के एवरेज नंबर तैंतीस से कम होते हैं तो वो जाते हैं फेल की कैटेगरी में। अगर स्टूडेंट के एवरेज नंबर तैंतीस टू फिफ्टी के बीच में होते हैं तो वो जाते हैं पास की कैटेगरी में। अदरवाइज थर्ड कंडीशन है एक्सीलेंट की। सो, इस तरीके से हमने कुछ एक डमी डेटा यहाँ पर बनाया हुआ है। सो, अब डिस्कस करते हैं कि आप अपने जो सिलेक्टेड डेटा या फिर अपने फॉर्मूलेज हैं उनको कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। सो, अगर अभी आप अपने डेटा के बीच में कर्सर रखते हैं और करते हैं कंट्रोल ए, तो यहाँ पर आपका इंटायर डेटा सिलेक्ट हो जाता है। इस तरीके से हम करके दिखा देते हैं। कंट्रोल ए प्रेस किया, कंट्रोल ए प्रेस करने पर यहाँ पर इंटायर डेटा सिलेक्ट हो गया है। सो, हमें यहाँ पर करनी है entire worksheet select. So first of all हमें इंटायर वर्कशीट सिलेक्ट करनी होगी। अपना कर्सर कहीं भी आउट ऑफ the data रख दीजिए, यहाँ पर सेल्स पे कहीं भी बाहर रख दीजिए और प्रेस करिए कंट्रोल ए। सो इस तरीके से आपका जो इंटायर वर्कशीट है वो सिलेक्ट हो जाती है। या फिर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर जाना है टॉप पे, यहाँ पर लेफ्ट में आपको एक साइन दिख रहा होगा सिलेक्ट इंटायर वर्कशीट का, सो इस पर क्लिक कर दीजिए। सो इस तरीके से आपकी इंटायर वर्कशीट सिलेक्ट हो चुकी है।
नाउ अब आपको सेकंड ऑप्शन क्या करना है, सेकंड एक्शन क्या लेना है, आपको जाना है यहाँ पर जर्नल्स में। होम के अंतर्गत आपको यहाँ जर्नल्स में जाना है और लास्ट ऑप्शन मिलता है आपको मोर नंबर फॉर्मेट्स का। इस पर ओके करते हैं तो फॉर्मेट सेल्स की यहाँ पर हमें विंडो जो है ओपन हो जाती है। इस तरीके से आप जैसे कि देख पा रहे हैं सेम विंडो आप ओपन कर सकते हैं यहाँ पर राइट क्लिक करके। आप राइट क्लिक करें और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है फॉर्मेट सेल्स का, आप इसे ओके कर दीजिए। तो यहाँ पर भी फॉर्मेट सेल्स की विंडो यहाँ पर ओपन हो चुकी है। या फिर आपको क्या करना है, आप होम में जाएंगे और यहाँ पर फॉन्ट के आगे आपको ये डाउन एरो का साइन मिल रहा है, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं, या फिर अलाइनमेंट में यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, या फिर नंबर्स के आगे भी आपको ये डाउन एरो का साइन मिल रहा है, किसी पे भी क्लिक कर दीजिए, आपका फॉर्मेट सेल्स की विंडो जो है ओपन हो जाएगी। या फिर आपको करना है यहाँ पर कंट्रोल वन। सो इस तरीके से आप फॉर्मेट सेल्स की विंडो जो है ओपन कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए आपको मल्टीपल टैब्स नज़र आ रहे होंगे, number, alignment, font, border, fill और प्रोटेक्शन। तो यहाँ पर हमें जाना है प्रोटेक्शन पे। जब हम प्रोटेक्शन पे जाते हैं बाय डिफ़ॉल्ट लॉक्ड पे क्लिक होता है। सो हमें क्या करना है, यहाँ से लॉक्ड को जो है अनलॉक्ड कर देना है। सो इस तरीके से हमने अनलॉक्ड कर दिया और इसे यहाँ पर ओके कर देना है। सो अब आपको क्या करना है, अब आपको अपनी वो रेंज सेलेक्ट करनी है या फिर वो डेटा सेलेक्ट करना है या फिर आपको अपने फॉर्मूले सेलेक्ट करने हैं जो आप प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। तो मैं आपको सिंपली बता दूं, यहाँ पर आप शॉर्ट ट्रिक यूज़ कर सकते हैं अपना इंटायर फॉर्मूले को सिलेक्ट करने का। सो आपको क्या करना है, यहाँ पर प्रेस करना है कंट्रोल जी। कंट्रोल जी करके आप जो है अपनी गो टू की विंडो में आ जाते हैं, या फिर आप प्रेस करिए F five. So F five press करके भी आप गो टू की विंडो में आ जाते हैं। आपको जाना है यहाँ स्पेशल में, स्पेशल में जाएंगे और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल रहा है फॉर्मूलाज का, इस पर आपने ओके कर दिया फॉर्मूलाज पे। अब आपको सिंपली यहाँ पर ओके कर देना है। जब आप ओके करेंगे आपकी वर्कशीट में जहाँ जहाँ भी फॉर्मूले होंगे वो ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएंगे। चलिए ओके करते हैं। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं ये रेंज हमारी यहाँ पर सिलेक्ट हो चुकी है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको प्रेस करना है कंट्रोल वन। तो कंट्रोल वन हम प्रेस कर देते हैं। कंट्रोल वन प्रेस करने के बाद फॉर्मेट सेल्स की विंडो आ गई है। आपको यहाँ प्रोटेक्शन में लॉक्ड पे क्लिक कर देना है। लॉक्ड पे हमने क्लिक कर दिया और उसके बाद हमें यहाँ पर सिंपली ओके पे क्लिक कर देना है। जब हम ओके पे क्लिक करते हैं तो अभी देखिए अभी हमारा कर्सर जा रहा है और हम यहाँ पर चेंजेस भी कर सकते हैं। लेकिन अब आपको क्या स्टेप करना है, स्टेप लेना है, यहाँ पर आपको जाना है रिव्यू में। रिव्यू में जाने के बाद आपको जाना है प्रोटेक्ट शीट पे। सो प्रोटेक्ट शीट पे आप क्लिक करिए इस तरीके से और यहाँ पर आपको प्रोटेक्ट शीट का जो है विंडो जो है ओपन हो चुकी है। सो यहाँ पर आपको सिंपली मांग रहा है password to unprotect sheet. So आपको जब भी शीट अनप्रोटेक्ट करनी होगी उसके लिए पासवर्ड मांग रहा है और यहाँ पर नीचे ऑप्शन आ रहा है allow all user to this worksheet to. So जो यूज़र है उसको आप कौन कौन से फीचर प्रोवाइड करना चाहते हैं। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके के यहाँ मल्टीपल ऑप्शंस आ रहे हैं। बाय डिफ़ॉल्ट आप जब इसको खोलते हैं तो यहाँ पर ये दोनों options automatically by default clicked होते हैं, सिलेक्ट लॉक्ड सेल्स और सिलेक्ट अनलॉक्ड सेल्स। सो फिलहाल हम किसी पे भी क्लिक नहीं कर रहे हैं और सिंपली यहाँ पर ओके कर देते हैं, इसे सिंपल प्रोटेक्ट कर सक कर देते हैं। ये आपके ऊपर है कि आप अपने यहाँ पर पासवर्ड देना चाहें या नहीं। तो हम फिलहाल इसे नॉर्मली प्रोटेक्ट कर रहे हैं। चलिए ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद आप देख रहे हैं हमारा कहीं भी कर्सर क्लिक नहीं हो पाएगा। मीन्स आप जब क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपको एरर आ जाएगी, the cell और chart you are trying to change is on a protected sheet. So यहाँ पर आप कहीं भी क्लिक नहीं कर पाएंगे इस तरीके से, जैसे कि मैं कर रहा हूँ, आप कहीं भी क्लिक नहीं कर पाएंगे। सो, अब आपको क्या करना है, यहाँ पर अनप्रोटेक्ट शीट पे क्लिक करना है। उसके बाद दोबारा जाइए प्रोटेक्ट शीट पे। प्रोटेक्ट शीट पे जाने के बाद चलिए हम यहाँ पर जो फर्स्ट टू ऑप्शंस हैं, जब हम फर्स्ट का ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं select locked cells, so automatically second option यहाँ पर सिलेक्ट हो जाता है, सिलेक्ट अनलॉक्ड सेल्स वाला। तो चलिए हम फर्स्ट सेल्स को यहाँ पर, फर्स्ट ऑप्शन को यहाँ पर हटाते हैं और सेकंड ऑप्शन की यहाँ पर डिस्कस करते हैं, सिलेक्ट अनलॉक्ड सेल्स। जब हम इस पर ओके करेंगे तो आपके जितने भी अनलॉक्ड सेल्स होंगे, जहाँ पर आपने ये जो है रेंज सिलेक्ट नहीं करी होगी, जो आपने रेंज दी थी यहाँ पर रेंज को आपने सिलेक्ट किया था यहाँ पर और प्रोटेक्ट किया था, सो आप उनको यहाँ पर सिलेक्ट नहीं कर पाएंगे, अनलॉक्ड सेल्स को सिलेक्ट कर पाएंगे। चलिए ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद आप जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पर हमारा कर्सर जा रहा है इस तरीके से। जब हम अब देखिए राइट, जब हम यहाँ पर कर्सर अपना यहाँ पर ले जाएंगे इसमें कॉलम एच में, सो ऑटोमेटिकली हमारा जो कर्सर है वो कॉलम के में चले जाएगा इस तरीके से, आप जैसे कि देख पा रहे हैं। और जब हम इस तरीके से, क्यों क्योंकि हमने यहाँ पर इनको जो है ऑप्शन वहाँ पर सिलेक्ट किया हुआ है। आप यहाँ पर अगर कुछ चेंजेस करते हैं तो चेंजेस भी आप नहीं कर पाएंगे। देखिए आप कहीं भी आपका कर्सर वहाँ पर जा ही नहीं रहा है, आपका कर्सर ऑटोमेटिकली जो है उनसे नेक्स्ट सेल पे या फिर उनसे जो पहले के सेल्स हैं वहाँ पर जा रहा है। जो आपने प्रोटेक्ट करे हैं वहाँ पर आपका सेल्स नहीं जा रहा है, आपका कर्सर नहीं जा रहा है। सो आपको क्या करना है, यहाँ पर जाना है आपको अनप्रोटेक्ट शीट पे। अनप्रोटेक्ट शीट पे जाने के बाद इसे दोबारा से प्रोटेक्ट कर दीजिए और प्रोटेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है अलाउ यूज़र को। सो आपको यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन भी आप सिलेक्ट कर दीजिए। जब आप फर्स्ट ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं सिलेक्ट लॉक्ड सेल्स का, जब आप इसको क्लिक करते हैं तो आपका जो कर्सर है वो अब लॉक्ड सेल्स पे भी चला जाएगा। ओके करते हैं इसे। ओके करने के बाद आप देख रहे हैं आपका कर्सर जैसे कि आप देख रहे हैं अब आपका सिलेक्टेड जो आपने सिलेक्ट रेंज अपने प्रोटेक्ट करी थी वहां पर भी आपका कर्सर अब जा पा रहा है। लेकिन चेंज करके देखते हैं कि क्या आप यहाँ पर कुछ चेंजेस कर पा रहे हैं।
तो देखिए आप यहाँ पर कुछ चेंजेस नहीं कर पाएंगे और यहाँ पर आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की एरर आ गई है, the cell और chart you are trying to change is on a protected sheet. So इस तरीके से आप यहाँ पर चेंजेस नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर आप कहीं पर भी चेंज करना चाहते हैं, लेट से हम यहाँ पर कुछ नंबर चेंज करना चाहते हैं, सो आप देखिएगा रिजल्ट पे आपको बिल्कुल चेंज होता हुआ दिख जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं वहाँ पर चेंज होता हुआ दिख गया है। और लेट से हम यहाँ पर भी कुछ चेंजेस करते हैं, लेट से हम इसे जीरो कर देते हैं, तो यहाँ पर देख रहे हैं आप टोटल सब चीज़ में चेंज हो गया, टोटल में चेंज हो गया, एवरेज में सेल चेंज हो गया और यहाँ पर स्टेटस में भी चेंज हो गया। लेट से दोबारा चेंज करके देखते हैं। तो देखिए पूरा चेंजेस होते हुए आपको दिख रहे हैं, आपके डेटा पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है, आपके फॉर्मूले में कोई इंपैक्ट इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है। सिर्फ यह हो रहा है कि आपने जो रेंज सेलेक्ट करी है वो प्रोटेक्ट हो चुकी है, वहाँ पर कोई चेंज नहीं कर पाएगा। चलिए अब इसके और फंक्शंस की बात करते हैं। जाते हैं अनप्रोटेक्ट शीट पे, अनप्रोटेक्ट करते हैं और इसको दोबारा से प्रोटेक्ट करते हैं। अब यहाँ पर देख रहे हैं आप allow all user of this worksheet to, तो यहाँ पर आपको मल्टीपल इन दो के अलावा और मल्टीपल ऑप्शंस भी मिल रहे हैं। सो, आपको क्या करना है, यहाँ पर आप जो भी एक्सेस अपने यूज़र को देना चाहें उनको सिंपली सिलेक्ट कर लीजिए। लेट से मैं कहता हूँ कि यहाँ पर हमें यूज़र को एक्सेस देना है इंसर्ट कॉलम्स का, कि वो कॉलम्स यहाँ पर इंसर्ट कर पाए, इंसर्ट रो कर पाए और यहाँ पर और देख लेते हैं, या फिर कुछ सॉर्टिंग कर पाए। सॉर्टिंग को बाद में लेते हैं और फिलहाल इन दो को सिलेक्ट करते हैं। हमने ओके कर दिया। ओके करने के बाद अब देखते हैं यहाँ पर आप कोई रो सिलेक्ट जो ऐड कर पा रहे हैं या फिर कोई कॉलम ऐड कर पा रहे हैं या नहीं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर रो ऐड करने की। सो आपको क्या करना है, शिफ्ट स्पेस बार सिलेक्ट करना है जहाँ भी आप रो ऐड करना चाहते हैं और प्रेस करिए कंट्रोल प्लस। सो इस तरीके से आपने रो ऐड कर दी। हम रो यहाँ पर ऐड कर पा रहे हैं अभी क्योंकि हमने वहाँ पर एक्सेस दे दिया था। अब let suppose हमें यहाँ ऐड करनी है कोई कॉलम। सो आपको क्या करना है, यहाँ पर कंट्रोल स्पेस बार और उसके बाद स्पेस बार पर क्लिक करिए, कंट्रोल स्पेस बार, और यहाँ पर कंट्रोल प्लस पे क्लिक करिए। कंट्रोल प्लस हम प्रेस करते हैं ऐड करने के लिए यहाँ पर जो है कॉलम। सो कॉलम यहाँ पर ऐड कर पा रहे हैं। तो दोनों हम यहाँ पर ऑप्शंस जो है यूज़ कर पा रहे हैं। अब चेक करते हैं कि यहाँ पर क्या हम सॉर्टिंग की कमांड को यूज़ कर पाते हैं। डेटा हमने सेलेक्ट कर लिया और जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर सॉर्टिंग सॉर्टिंग या फिल्टरिंग की कमांड अभी फ़िलहाल डिसेबल्ड है। चलिए देखते हैं होम में जाके, होम में क्या पता हमें मिल जाए, लेकिन इस तरीके से यहाँ पर होम में भी ये नज़र नहीं आ रही है, इस समय ये डिसेबल्ड हो चुकी है। तो चलिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर जाते हैं रिव्यू में। रिव्यू में जाने के बाद शीट को करते हैं अनप्रोटेक्ट। अनप्रोटेक्ट करने के बाद दोबारा इसे प्रोटेक्ट करते हैं। तो ये हमने प्रोटेक्ट कर दिया और यहाँ पर अब यूज़ करते हैं सॉर्ट कमांड को। सॉर्ट कमांड हमने यहाँ पर यूज़ कर लिया, या फिर आप फिल्टर यूज़ करना चाहें वो भी कर सकते हैं। इस तरीके से हमने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया। अब हम डेटा सिलेक्ट करते हैं। डेटा सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर कर दीजिए राइट क्लिक। राइट क्लिक करने के बाद अब देख रहे हैं आप सॉर्ट की कमांड हमारी एक्टिवेट हो गई है, फिल्टर की कमांड भी यहाँ पर एक्टिवेट हो गई है। सो सॉर्ट हम करते हैं ए टू जी में, mean sort smallest to largest में। सो इस तरीके से हम यहाँ पर इसे ओके कर देते हैं। सो ओके करने के बाद आप देख रहे हैं डेटा हमारा चेंज होगा और यहाँ पर ये नंबर भी ऑटोमेटिकली उसने ए टू जी के फॉर्मेट में ले लिए हैं। सो यहाँ पर इस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। सो मल्टीपल फॉर यहाँ पर ऑप्शंस हैं, जो भी एक्सेस आप अपने यूज़र को देना चाहें इस तरीके से आप यहाँ पर दे सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये काफ़ी यूज़फुल नॉलेज है, काफ़ी यूज़फुल ट्रिक है जो आपको आनी चाहिए, क्योंकि ये एट टाइम्स बहुत आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हमने सीखा है कि कैसे आप एम एस एक्सेल में अपने सिलेक्टेड डेटा को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, एम एस एक्सेल में अपने फॉर्मूले प्रोटेक्ट कर सकते हैं, या फिर कैसे आप अपनी वर्कशीट में इंटायर फॉर्मूले को एक साथ सिलेक्ट कर सकते हैं। सो, ये चीज़ हमने यहाँ पर सीखी है। साथ ही हमने सीखा है कि आप वर्कशीट को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, वर्कशीट को कैसे अनप्रोटेक्ट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही।
फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करना मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे एम एस एक्सेल की नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye. Vande Mataram.